यहीं से रुपा जी बात करें अगर गौार गम और गौार सीड की तो हम देख रहे हैं कि गौार गम का डिसेंबर वाइदा 10,833 पर कारभाग कर रहा है और गौार सीड का डिसेंबर वाइदा 6,046 पर रुपा जी आपने जो बतायादा कि गौार गम और गौार सीड में जो गिरावट है वो और जाधा गहरा सकती है नीचे में कीमते और जाधा गिर सकती है वैसे हम होते वह देख रहे हैं आपको क्या लगता है क्या यहां से अभी कीमते और गिरने की कुछ आशंका है बिल्कुल अभी प्राइजिस के उपर दबाव है आप देखिए अब ना जो मार्केट हम देख रहे हैं मार्केट के अंदर अभी जो वह फिलाव सोय भी इंस्टीड ऑफ गवार तो अभी गवार के अंदर एक बजार जो वह सुस्ती की तरफ जा चुका है लगातर प्रेशर जो है में गवार के अंदर देखनी को मिल रहा है क्रूड के पैजिस क्रेश हो रहे हैं इसमज़े से भी गवार के ऊपर जो लोग जो पहले एक तरफा बाइंग करते नजर आ रहे थे वह कही नगा है इसमचीन का मोहल है इसमचीन कर में बातर बाहिब दिखाई को अभी जो कहीं ट्रेडर्स इसे दूरी बनाते हुए नजर आ रहे हैं जिसकी वजह से प्राइजिस एक बार फिर से रुक से गए हैं और नीचली स्थरों पर आते हुए दिखाई दे रहे हैं लेकिन फिर भी टेक्निकली अगर देखें तो हम 10,000 पर सपोर्ट है अच्छा कासा अगर 10,000 के उपर बना रहता है तो वापिस से बाजार उपर जा सकते हैं और एक तेजी बन सकती है लेकिन अभी फिलाल इन लेवल्स के उपर ना तो सेलिंग करें बहुत जादा और ना ही इसमें एक बाइंग करें वेट करें 10,000 का अगर लेवल नहीं तूटता तो वापिस से मार्क इनिशेट उपर आएगा और 11,000 के उपर निकले तो फिर से बाइंग इनिशेट कर सकते हैं जी